हाँ तो यार, तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फैन मांगा के बारे में। और आज इस वीडियो में बेसिकली मैं करने वाला हूँ Dragon Ball New Age के चैप्टर वन का रिव्यू। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो guys Dragon Ball New Age के इंट्रोडक्शन चैप्टर का मैं रिव्यू कर चुका हूँ, जिसमें हम सब लोगों ने देखा था introduction Dragon Ball New Age का। उस चैप्टर के अंदर हम लोग को ये बताया गया था कि कैसे गोकू वापस आता है, कैसे गोकू वापस से जिंदा होता है, और हम लोग को दो मिस्टीरियस सीएन के बारे में भी बताया गया था जो कि आने वाले हैं अर्थ के ऊपर।
तो गाइस अभी बात करते हैं चैप्टर नंबर वन के बारे में, जिसका नाम होने वाला है the mysterious Saiyan. सबसे पहले हम लोग को दिखाया जाता है वेजिटा, जो कि अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है अपने ट्रेनिंग रूम के अंदर, ग्रेविटी रूम के अंदर। एक साथ से जो ग्रेविटी है वो कट हो जाती है। वेजिटा सोचता है कि ग्रेविटी को किसने कट किया होगा। हम लोग को दिखाई जाती है बुल्मा, जो कि बोलती है ऑब्वियस सी बात है वो मैं ही हो सकती हूँ, because मैं इसी तरह से तुझे इस रूम से बाहर ला सकती हूँ। जब से गोकू वापस आया है तू बस ट्रेनिंग ही करता रहता है और मैं समझ सकती हूँ कि तू गोकू के लेवल तक आ चुका है और तू इसे बनाए रखना चाहता है, लेकिन माइटी वेजिटा को भी लंच ब्रेक की नीड पड़ती होगी ना। जिससे वेजिटा थोड़ा बहुत गुस्सा हो जाता है और बोलता है तुझे मेरी ट्रेनिंग इस तरह से इंटरप्ट नहीं करनी चाहिए। जिस पर बुल्मा बोलती है हाँ हाँ मैं जानती हूँ कैकरॉट और ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, कोई ना कोई नया थ्रेट आ जाएगा अर्थ पर, तुम सेयन से तो बात करने ही बकवास है, अगर बुला भी तेरी तरह होगी तो सच में मैं तो पागल ही हो जाऊंगी। अभी वेजिटा और बुल्मा को कोई आवाज आती है। वेजिटा बोलता है ये कैसी आवाज थी, ऐसा लगा जैसे कि कोई प्लेन निकला है ऊपर से। Then हम लोग को दिखाया जाता है वो जो दो मिस्टीरियस सेयन होते हैं उनके जो पॉट्स होते हैं वो अर्थ पर लैंड हो जाते हैं और सिटी का एक पार्ट बर्बाद कर देते हैं। वेजिटा बोलता है स्पेस पॉट्स ये कहाँ से आए और मुझे तो कोई एनर्जी भी फील नहीं हो रही इनके अंदर से। जहां पर बुल्मा बोलती है और ज्यादा एलियंस, अब इनको हमसे क्या चाहिए। जिस पर वेजिटा बोलता है ये तो नहीं पता लेकिन पता लगाना पड़ेगा। Then आगे हम लोग को बताया जाता है कि बुल्मा बोलती है क्या मुझे तुझे बताने की जरूरत है कि मुझे इसके बारे में बहुत ज्यादा बुरी फीलिंग आ रही है, तुझे हेल्प के लिए रुकना चाहिए। जिस पर वेजिटा बोलता है इन्होंने मेरी सिटी बर्बाद कर दी, मेरा घर भी तोड़ने वाले थे, मैं तो घंटा वेट नहीं करने वाला। जिस पर बुल्मा बोलती है हाँ हाँ तेरा हमेशा का एटीट्यूड, जब भी स्पेस पॉट अर्थ पर आते हैं वो कभी भी कोई अच्छी खबर लेके तो नहीं आते। जिस पर वेजिटा बोलता है मुझे पता है तीन साल पहले जब कैकरॉट मर गया था तो मैंने कसम खाई थी कि मैं अर्थ को बचाऊंगा, अभी कैकरॉट वापस आ गया है लेकिन मेरी कसम तो चेंज नहीं होगी ना इससे। जिस पर बुल्मा बोलती है हाँ हाँ ठीक है, वैसे भी तुम सेन से बात करना सच में बकवास ही है, जब भी तुम बेवकूफ कहीं के मार खा के आते हो तो तुम्हारी वाइफ ही तुम्हारा केयर करती है, पर मैं तुझे बस इसी तरह पा सकती हूँ, गुड लक और बस मरियो मत। जिस पर वेजिटा एक अच्छी स्माइल देता है और चला जाता है उसी लोकेशन की तरफ जहां पर स्पेस पॉट लैंड हुए थे। अगले सीन में हम लोग को लेके जाते हैं उन दोनों अननोन सेयन की तरफ जहां पर जो हस्बैंड होता है वो बोलता है तो ये है अर्थ, और उसकी वाइफ बोलती है मैंने इससे बेटर प्लेस एक्सपेक्ट किया था। अब उस अननोन सेयन की जो वाइफ है वो पावर लेवल चेक करने लगती है और बोलती है कि यहाँ पर तो कोई क्लास टू में भी नहीं जा पा रहा, बस बारह लोग ही ऐसे हैं जिनकी पावर ठीक ठाक है, उसमें से छह ऐसे हैं जिनको हमको अटेंशन देना चाहिए। अभी उस सेयन को एक की फील होने लगती है, वो बोलता है कि उस डायरेक्शन से काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग की आ रही है और ये काफी ज्यादा फेमिलियर भी है, ये वेजिटा ही है। Then एक पुलिस ऑफिसर आता है और बोलता है कि मैं तुम दोनों को अरेस्ट करता हूँ, अपने हाथ आगे करो। वहां पर जो सेयन होता है वो बोलता है कि क्या सच में तुझे मेरे हाथ को देखना है। ऐसा कहने के बाद वो जो अननोन सेयन होता है वो पुलिस ऑफिसर पे की ब्लास्ट कर देता है और उसको मार देता है, और वो की ब्लास्ट का जो एक्सप्लोजन होता है वो इतना बड़ा होता है कि वो वेजिटा तक जाता है। वेजिटा बोलता है ये ये क्या था, अभी मुझे काफी ज्यादा इमेंस की फील हो रही है, ये मेरे और कैकरोट जितनी ही की है। वो अननोन सेयन बोलता है क्या तुझे लगता है कि इससे उसकी अटेंशन मुझे मिलेगी, जिस पर उसकी वाइफ बोलती है तूने इस छोटे से टैड के लिए मतलब ज्यादा ही कर दिया। अभी ये जो की ब्लास्ट होता है वो इतना ज्यादा इमेंस होता है कि सारे के सारे जी वॉरियर्स इस की ब्लास्ट को नोटिस करते हैं। ट्रंक्स सोचता है ये क्या था, ये तो किसी और की पावर है जो कि बिल्कुल डेड से मिलती है। ऐसा बोल के जो ट्रंक्स है वो निकल जाता है उस एक्सप्लोजन की तरफ। इसमें कोई डाउट नहीं है कि डेड के पास दो और पावर है, एक छोटी और एक काफी ज्यादा बड़ी। Then Kamisama के प्लेस पे जो बाकी जी फाइटर्स होते हैं, गोटेन और पिकलो भी ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, वो भी महसूस करते हैं इस की ब्लास्ट को और वो इंटरप्ट कर देते हैं ट्रेनिंग गोकू, गोहान और ऊप की एंड बता देते हैं कि कोई अननोन बंदे आ चुके हैं अर्थ पर इस पॉइंट ऑफ टाइम पर। अभी हम लोग को लेके जाते हैं वेजिटा की तरफ जो कि पहुंच चुका होता है वही लोकेशन पर जहां से ब्लास्ट आया था। वेजिटा बोलता है डैम it, पक्का ब्लास्ट यहीं से आया था, मैं गलत नहीं हो सकता। कुछ सेकंड्स पहले यहाँ पर दो की थी लेकिन वो एक साथ गए कहाँ। Then Vegeta को जो है कोई अननोन वॉइस सुनाई देती है वहां पर। वो सेन बोलता है तुम्हें दोबारा देखकर काफी अच्छा लगा वेजिटा, काफी टाइम बीत गया तुमसे मिले हुए, तुम काफी बड़े भी हो गए हो, लेकिन मैंने तुम्हें आराम से पहचान लिया because तुम बिल्कुल किंग वेजिटा से मिलते हो। वेजिटा नोटिस करता है कि उन दोनों के टेल से। वेजिटा बोलता है इन दोनों की तो टेल से, मतलब ये दोनों सेयंस है। वो अननोन सेयन बोलता है कि ये बिल्कुल मेरी तरह लगता है ना, जिस पर उसकी वाइफ बोलती है हाँ my love, ये बिल्कुल तुम्हारी तरह लगता है, बिल्कुल ऐसा ना जैसे मैं किसी रिफ्लेक्शन को देख रहा हूँ, मैं इसका फेस कभी नहीं भूल सकता। वेजिटा बोलता है तू किस तरह का खेल खेल रहा है, मैंने तुझे अपनी लाइफ में पहले कभी नहीं देखा। जिस पर वो सेयन बोलता है अच्छा तुझे ऐसा लगता है, लेकिन मैं तो तुझे काफी लंबे समय से जानता हूँ वेजिटा। अभी हम लोग को लेके जाते हैं बाकी जी वॉरियर्स की तरफ, जहाँ पर जो पिकलो होता है वो बोलता है अनरियल, ये तो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कोई बड़ा वेजिटा हो जिसकी जो सोल है वो बिल्कुल प्योर रेज के अंदर है। जिस पर गोकू बोलता है लेकिन ये एक साथ अर्थ पर आया कहाँ से, इसकी पावर सच में बहुत ज्यादा है, बिल्कुल मेरे और वेजिटा के लेवल पर है ये।
पिकोलो पूछता है गोकू से क्या तू प्लेनेट नेक पर टेलीपोर्ट हो सकता है, जिस पे गोकू बोलता है नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता, लास्ट टाइम जब मैं वहां टेलीपोर्ट हुआ था तो लॉर्ड ऑफ वर्ल्ड्स के प्लेस से हुआ था। नेमेकियंस की की भी ज्यादा नहीं होती और वो यहाँ से काफी ज्यादा दूर है, और वैसे भी मैं काफी ज्यादा एग्जॉस्ट हो चुका हूँ because मैंने गोहान और ऊप के साथ काफी ज्यादा ट्रेनिंग की है, मेरे अंदर पावर भी नहीं बची है। जिस पर पिकोलो बोलता है ये काफी ज्यादा बुरी टाइमिंग है, डेंडे भी नेमिक पर गया है और वो अगले वीक में ही वापस आएगा तो हम तेरे को हील भी नहीं कर सकते। गोकू बोलता है मास्टर कारिन के पास सेंजुबिन जरूर होंगी, मैं वेजिटा की काबिलियत पर शक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये जो की है ये मुझे अनईजी फीलिंग दे रही है।
जिस पे पिकोलो बोलता है तुम तीनों जाओ मास्टर कारिन के टावर पर, मैं और गोटेन जाएंगे और वेजिटा को बैकअप देंगे, हमारी पावर ज्यादा तो नहीं है लेकिन वेजिटा के अकेले लड़ने से तो अच्छा ही होगा। गोकू बोलता है ये काफी अच्छा आइडिया है, जैसे ही हम लोग को सेंजुबिन मिल जाती है हम लोग सीधा तुम्हारी तरफ आ जाएंगे। Then जो सारे के सारे जी फाइटर्स होते हैं वो निकल जाते हैं मास्टर कारिन की टावर की ओर। वहां पर गोकू, गोहान और ऊब रुक जाते हैं लेकिन पिकोलो और गोटेन चले जाते हैं वेजिटा की तरफ। Then हम लोग को लेके जाते हैं वेजिटा की तरफ जो कि काफी ज्यादा कंफ्यूजन में होता है। वेजिटा बोलता है तू है कौन, अपने बारे में मुझे सब कुछ पता। जिस पर वो सेन बोलता है अगर तेरे को सच ही सुनना है तो मैं तेरे को सच बताऊंगा, मैं भी तेरी तरह एक सेन हूँ, मैं भी प्लेनेट वेजिटा पर ही पैदा हुआ था और मैं भी किंग वेजिटा का ही बेटा हूँ। अभी ये सुन के वेजिटा काफी ज्यादा शॉक हो जाता है। वो सेन बोलता है हाँ मैंने सही कहा, मेरी आंखों में देख मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं तेरा भाई हूँ। एंड गाइस यहाँ पर आगे चैप्टर नंबर वन खत्म हो जाता है। तो गाइस ये जो अननोन सेन है ये आफ्टर ऑल वेजिटा का भाई निकला, मतलब ये काफी ज्यादा शॉकिंग बात है। ये फैन मांगा अभी से काफी ज्यादा मजेदार होती जा रही है, आगे जो इसके चैप्टर आएंगे वो और भी ज्यादा मजेदार होंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही था गाइस, होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, till then be good guys.